नमस्कार। श्रीमद् valmiki ramayan अखंड पाठ में आज हम पढ़ने जा रहे हैं पंचमः सर्ग, यानी अरण्य कांड से पांचवा सर्ग। और इस सर्ग में है श्री राम, लक्ष्मण और सीता का शरभंग मुनि के आश्रम पर जाना, देवताओं का दर्शन करना तथा मुनि से सम्मानित होना और तत्पश्चात शरभंग मुनि का ब्रह्मलोक गमन। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। हत्वा तु तम भीम बलम विराधम राक्षसं वने ततः सीतां परिष्वज्य समाश्वास्य च वीर्यवान्। अब्रवीद् भ्रातरं रामो लक्ष्मणं दीप्ततेजसं कष्टं वनमिदं दुर्गं न च स्मो वनगोचराः। अभिगच्छामहे शीघ्रं शरभङ्गं तपोधनम् आश्रमं शरभङ्गस्य राघवोऽभिजगामः। तस्य देव प्रभावस्य तपसा भवितात्मनः समीपे शरभङ्गस्य ददर्श महदद्भुतम्। तो वन में उस भयंकर बलशाली राक्षस विराध का वध करके पराक्रमी श्री राम ने सीता को हृदय से लगाकर सांत्वना दी और उद्दीप्त तेज वाले भाई लक्ष्मण से इस प्रकार कहा, हे सुमित्रानंदन, यह दुर्गम वन बड़ा कष्टप्रद है। हम लोग इसके पहले कभी ऐसे वनों में नहीं रहे हैं, अतः यहाँ के कष्टों का ना तो अनुभव है और ना ही हमें अभ्यास है। तो अच्छा, अब हम लोग शीघ्र ही तपोधन शरभंग जी के पास चलते हैं। ऐसा कहकर श्री रामचंद्र जी शरभंग मुनि के आश्रम पर गए। देवताओं के तुल्य प्रभावशाली तथा तपस्या से शुद्ध अंतःकरण वाले अथवा तप के द्वारा परम ब्रह्म परमात्मा का साक्षात्कार करने वाले शरभंग मुनि के समीप जाने पर श्री राम ने एक बड़ा अद्भुत दृश्य देखा। विभ्राजमानं वपुषा सूर्यवैश्वानरप्रभं रथप्रवरमारूढमाकाशे विबुधानुगम्। असंस्पृशन्तं वसुधां ददर्श विबुधेश्वरं सम्प्रभाभरणं देवं विरजोऽम्बरधारिणम्।
तद्विधैरेव बहुभिः पूज्यमानं महात्मभिः हरितैर्वाजिभिर्युक्तमन्तरिक्षगतं रथम्। ददर्शा दूरतस्तस्य तरुणादित्यसन्निभं पाण्डुराभ्रघनप्रख्यं चंद्रमंडलसन्निभम्। तो वहाँ श्री रामचंद्र जी ने क्या देखा कि एक श्रेष्ठ रथ पर बैठे हुए देवताओं के स्वामी इंद्रदेव आ रहे हैं, जो पृथ्वी का स्पर्श नहीं कर रहे थे। उनकी अंग कांति सूर्य और अग्नि के समान प्रकाशित होती थी। वे अपने तेजस्वी शरीर से दैदीप्यमान हो रहे थे। उनके पीछे और भी बहुत से देवता थे। उनके दीप्तिमान आभूषण चमक रहे थे तथा उन्होंने निर्मल वस्त्र धारण कर रखे थे। उन्हीं के समान वेशभूषा वाले दूसरे बहुत से महात्मा इंद्रदेव की पूजा, स्तुति, प्रशंसा कर रहे थे। उनका रथ आकाश में खड़ा था और उसमें हरे रंग के घोड़े जुते हुए थे। श्री राम ने निकट से उस रथ को देखा। वह नवोदित सूर्य के समान प्रकाशित हो रहा था। अपश्यद विमलम छत्रम चित्रमाल्योपशोभितं चामरव्यजने चाग्रये रुक्मदण्डे महाधने गृहीते वरनारीभ्यां धूयमाने च मूर्धनि गन्धर्वामरसिद्धाश्च बहवः परमर्षयः। अन्तरिक्षगतं देवं गीर्भिरग्रयाभिरडयन् सह सम्भाषमाणे तु शरभङ्गेन वासवे। दृष्ट्वा शतक्रतुं तत्र रामो लक्ष्मणमब्रवीत्। रामोऽथ रथमुद्दिश्य भ्रातुर्दर्शयताद्भुतम्। तो उन्होंने यह भी देखा कि इंद्र के मस्तक के ऊपर श्वेत बादलों के समान उज्जवल तथा चंद्रमंडल के समान कांतिमान निर्मल छत्र तना हुआ है, जो विचित्र फूलों की मालाओं से सुशोभित है। श्री राम ने सुवर्णमय डंडे वाले दो श्रेष्ठ एवं बहुमूल्य चंवर और व्यजन भी देखे, जिन्हें दो सुंदरियाँ लेकर देवराज के मस्तक पर हवा कर रही थी।
उस समय बहुत से गंधर्व, देवता, सिद्ध और महर्षिगण उत्तम वचनों द्वारा अंतरिक्ष में विराजमान देवेंद्र की स्तुति करते थे और देवराज इंद्र शरभंग मुनि के साथ वार्तालाप कर रहे थे। वहां इस प्रकार शतक्रतु इंद्र का दर्शन करके श्री राम ने उनके अद्भुत रथ की ओर उंगली से संकेत करते हुए उसे भाई को दिखाया और लक्ष्मण से इस प्रकार कहा। अर्चिष्मन्तं श्रिया जुष्टमद्भुतं पश्य लक्ष्मण प्रतपन्तमिवादित्यमन्तरिक्षगतं रथम्। ये हयाः पुरुहूतस्य पुरा शक्रस्य नः श्रुताः अन्तरिक्षगता दिव्यास्त इमे हरयो ध्रुवम्। इमे च पुरुषव्याघ्र ये तिष्ठन्त्यभितो दिशं शतं शतं कुण्डलिनो युवानः खड्गपाणयः। विस्तीर्णविपुलोरस्काः परिघायत बाहवः शोणांशुवसना सर्वे व्याघ्रा इव दुरासदाः। तो श्री राम लक्ष्मण को दिखाते हुए कहते हैं कि लक्ष्मण, आकाश में वह अद्भुत रथ तो देखो, उससे तेज की लपटें निकल रही हैं, वह सूर्य के समान तप रहा है, शोभा मानो मूर्तिमती होकर उसकी सेवा करती है। हम लोगों ने पहले देवराज इंद्र के जिन दिव्य घोड़ों के विषय में सुन रखा है, निश्चय ही आकाश में ये वैसे ही दिव्य अश्व विराजमान है। हे पुरुष सिंह, इस रथ के दोनों ओर जो ये हाथों में खड्ग लिए कुंडलधारी सौ सौ युवक खड़े हैं, इनके वक्षस्थल विशाल एवं विस्तृत हैं, भुजाएं परिघों के समान सुदृढ़ एवं बड़ी बड़ी हैं। ये सब के सब लाल वस्त्र धारण किए हुए हैं और व्याघ्रों के समान दुर्जय प्रतीत होते हैं। उरोदेशेषु सर्वेषां हाराज्वलन सन्निभाः रूपं बिभ्रति सौमित्रे पञ्चविंशति वार्षिकम्। एतद्धि किल देवानां वयो भवति नित्यदा यथेमे पुरुषव्याघ्रा दृश्यन्ते प्रियदर्शनाः। इहैव सह वैदेह्या मुहूर्तं तिष्ठ लक्ष्मण यावज्जानाम्यहं व्यक्तं क एष द्युतिमान् रथे। तमेव मुक्त्वा सौमित्रिमिहैव स्थीयतामिति अभिचक्राम काकुत्स्थः शरभङ्गाश्रमं प्रति। ततः समभिगच्छन्तं प्रेक्ष्य रामं शचीपतिः शरभङ्गम् अनुज्ञाप्य विबुधानिदमब्रवीत्। इहोपयात्यसौ रामो यावन्मां नाभिभाषते। निष्ठां नयत तावत्तु ततो मा द्रष्टुम् अर्हति। आगे कहते हैं श्री राम लक्ष्मण से कि हे सुमित्रा नंदन, इन सबके हृदय देशों में अग्नि के समान तेज से जगमगाते हुए हार शोभा पाते हैं। ये नवयुवक 25 वर्षों की अवस्था का रूप धारण करते हैं। कहते हैं कि देवताओं की सदा ऐसी ही अवस्था रहती है जैसे ये पुरुष प्रवर दिखाई दे रहे हैं। इनका दर्शन कितना प्यारा लगता है। हे लक्ष्मण, जब तक कि मैं स्पष्ट रूप से यह पता न लगा लूं कि रथ पर बैठे हुए ये तपस्वी पुरुष कौन हैं, तब तक तुम विदेह नंदिनी सीता के साथ एक मुहूर्त तक यहीं ठहरो। तो इस प्रकार सुमित्रा कुमार को वहीं ठहरने का आदेश देकर श्री रामचंद्र जी टहलते हुए शरभंग मुनि के आश्रम पर गए। श्री राम को आते देख शचीपति इंद्र ने शरभंग मुनि से विदा ले देवताओं से इस प्रकार कहा। बोले, श्री रामचंद्र जी यहाँ आ रहे हैं, वे जब तक मुझसे कोई बात ना करें उसके पहले ही तुम लोग मुझे यहाँ से दूसरे स्थान में ले चलो। इस समय श्री राम से मेरी मुलाकात नहीं होनी चाहिए। जितवन्तं कृतार्थं हि तदाहं चिरादिमं कर्म ह्यनेन कर्तव्यं महदन्यैः सुदुष्करम्। अथ वज्रीतमामन्त्र्य मानयित्वा च तापसं रथेन हययुक्तेन ययौ दिवमरिन्दमः। प्रयाते तु सहस्राक्षे राघवः सपरिच्छदः। अग्निहोत्रमुपासीनं शरभङ्गमुपागम। तस्य पादौ च संगृह्य रामः सीता च लक्ष्मणः निषेदुस्तदनुज्ञाता लब्धवासा निमन्त्रिताः। ततः शक्रोपयानं तु पर्यपृच्छत राघवः। शरभङ्गश्च तत्सर्वं राघवाय न्यवेदय।
तो इंद्र इस समय श्री राम से मिलना नहीं चाहते, इसलिए वो कहते हैं मुझे यहाँ से तुरंत कहीं ले चलो, क्योंकि इन्हें वह महान कर्म करना है जिसका संपादन करना दूसरों के लिए बहुत कठिन है। तो जब ये रावण पर विजय पाकर अपना कर्तव्य पूर्ण करके कृतार्थ हो जाएंगे, तब मैं शीघ्र आकर इनका दर्शन करूंगा। तो यह कहकर वज्रधारी शत्रुदमन इंद्र ने तपस्वी शरभंग का सत्कार किया और उनसे पूछकर अनुमति ले वे घोड़े जुते हुए रथ के द्वारा स्वर्गलोक को चल दिए। सहस्र नेत्रधारी इंद्र के चले जाने पर श्री रामचंद्र जी अपनी पत्नी और भाई के साथ शरभंग मुनि के पास गए। उस समय वे अग्नि के समीप बैठकर अग्निहोत्र कर रहे थे। श्री राम, सीता और लक्ष्मण ने मुनि के चरणों में प्रणाम किया और उनकी आज्ञा से वहां बैठ गए। शरभंग जी ने उन्हें आतिथ्य के लिए निमंत्रण दे ठहरने के लिए स्थान दिया। तदनंतर श्री रामचंद्र जी ने उनसे इंद्र के आने का कारण पूछा। तब शरभंग मुनि ने श्री रघुनाथ जी से सब बातें निवेदन करते हुए कहा, मामेष वरदो राम ब्रह्मलोकं निनिशति जितमुग्रेण तपसा दुष्प्रापं कृतात्मभिः। अहं ज्ञात्वा नरव्याघ्र वर्तमानं दूरतः ब्रह्मलोकं न गच्छामि त्वां दृष्ट्वा प्रियातिथिं। त्वयाहं पुरुषव्याघ्र धार्मिकेण महात्मना समागम्य गमिष्यामि त्रिदिवं चावरं परम्। अक्षया नरशार्दूल जिता लोका मया शुभाः ब्राह्म्याश्च नाकपृष्ठ्याश्च प्रतिगृह्णीष्व मामकान्। एवमुक्तो नरव्याघ्रः सर्वशास्त्रविशारदः ऋषिणा शरभंगेन राघवो वाक्यमब्रवीत्। तो शरभंग मुनि ने श्री राम के प्रश्न का उत्तर देते हुए कहा कि हे श्री राम, ये वर देने वाले इंद्र मुझे ब्रह्मलोक में ले जाना चाहते हैं। मैंने अपनी उग्र तपस्या से उस लोक पर विजय पाई है। जिनकी इंद्रियां वश में नहीं हैं, उन पुरुषों के लिए वह अत्यंत दुर्लभ है। तो हे पुरुष सिंह, जब मुझे मालूम हो गया कि आप इस आश्रम के निकट आ रहे हैं, तब मैंने निश्चय किया कि आप जैसे प्रिय अतिथि का दर्शन किए बिना मैं ब्रह्मलोक को नहीं जाऊंगा।
तो हे नरश्रेष्ठ, आप धर्मपरायण महात्मा पुरुष से मिलकर ही मैं स्वर्गलोक तथा उससे ऊपर के ब्रह्मलोक को जाऊंगा। तो हे पुरुष शिरोमणि, मैंने ब्रह्मलोक और स्वर्गलोक आदि जिन अक्षय शुभ लोकों पर विजय पाई है, मेरे उन सभी लोकों को आप ग्रहण करें। तो शरभंग मुनि के ऐसा कहने पर संपूर्ण शास्त्रों के ज्ञाता नरश्रेष्ठ श्री रघुनाथ जी ने यह बात कही। अहमेवाहरिष्यामि सर्वान् लोकान् महामुने आवासं त्वहमिच्छामि प्रदिष्टमिह कानने। राघवेणैव मुक्तस्तु शक्रतुल्या बलेन वै शरभङ्गो महाप्राज्ञः पुनरेवाब्रवीत् वचः। इह राम महातेजाः सुतीक्ष्णो नाम धार्मिकः वसत्यरण्ये नियतः स ते श्रेयो विधास्यति। सुतीक्ष्णम् अभिगच्छ त्वं शुचौ देशे तपस्विनं रमणीये वनो देशे स ते वासं विधास्यति। इमां मन्दाकिनीं राम प्रतिस्रोतामनुव्रज नदीं पुष्पोडुपवहां ततस्तत्र गमिष्यसि। एष पन्था नरव्याघ्र मुहूर्तं पश्यतात मां यावज्जहामि गात्राणि जीर्णाम त्वचमिवोरगः। तो श्री रघुनाथ कहते हैं आगे शरभंग जी से कि हे महामुनि, मैं ही आपको उन सब लोकों की प्राप्ति कराऊंगा। इस समय तो मैं इस वन में आपके बताए हुए स्थान पर निवास मात्र करना चाहता हूँ। इंद्र के समान बलशाली श्री रामचंद्र जी के ऐसा कहने पर महाज्ञानी शरभंग मुनि फिर बोले कि श्री राम, इस वन में थोड़ी ही दूर पर महातेजस्वी धर्मात्मा सुतीक्ष्ण मुनि नियम पूर्वक निवास करते हैं। वे ही आपका कल्याण करेंगे, आपके लिए स्थान आदि का प्रबंध करेंगे। आप इस रमणीय वन प्रांत के उस पवित्र स्थान में तपस्वी सुतीक्ष्ण मुनि के पास चले जाइए, वे आपके निवास स्थान की व्यवस्था कर देंगे। हे श्री राम, आप फूल के समान छोटी छोटी डोंगियों से पार होने योग्य अथवा पुष्पमयी नौका को बहाने वाली इस मंदाकिनी नदी के स्रोत के विपरीत दिशा में इसी के किनारे किनारे चले जाइए, इससे वहां पहुंच जाइएगा।
तो ये नरश्रेष्ठ, यही वह मार्ग है, परंतु तात दो घड़ी यहीं ठहरिए और जब तक पुरानी केंचुल का त्याग करने वाले सर्प की भांति मैं अपने इस जरा जीर्ण अंगों का त्याग न कर दूं, तब तक आप मेरी ही ओर देखते रहिए। ततो अग्निं स समाधाय हुत्वा चाज्येन मन्त्रवत् शरभङ्गो महातेजाः प्रविवेश हुताशनम्। तस्य रोमाणि केशांश्च तदा वह्निर्महात्मनः जीर्णां त्वचं तदस्थीनि यच्च मांसं च शोणितम्। स च पावकसङ्काशः कुमारः समपद्यत। उत्थायाग्निचयात् तस्मात् शरभङ्गो व्यरोचत। स लोकानाहिताग्नीनां ऋषीणां च महात्मनां देवानां च व्यतिक्रम्य ब्रह्मलोकं व्यरोहत। स पुण्यकर्मा भुवने द्विजर्षभः पितामहं सानो चरं ददर्शः। पितामहश्चापि समीक्ष्यं तं द्विजं ननन्द सुस्वागतम् इत्युवाचः। तो ऐसा कहकर अब महातेजस्वी शरभंग मुनि ने विधिवत अग्नि की स्थापना करके उसे प्रज्वलित किया और मंत्रोच्चार पूर्वक घी की आहुति देकर वे स्वयं भी उस अग्नि में प्रविष्ट हो गए। उस समय उस अग्नि ने उन महात्मा के रोम, केश, जीर्ण त्वचा, हड्डी, मांस और रक्त सबको जलाकर भस्म कर दिया। वे शरभंग मुनि अग्नितुल्य तेजस्वी कुमार के रूप में प्रकट हो गए और उस अग्निराशि से ऊपर उठकर बड़ी शोभा पाने लगे। वे अग्निहोत्री पुरुषों, महात्मा मुनियों और देवताओं के भी लोकों को लांघ कर ब्रह्मलोक में जा पहुंचे थे। पुण्य कर्म करने वाले द्विज श्रेष्ठ शरभंग ने ब्रह्मलोक में पार्षदों सहित पितामह ब्रह्मा जी का दर्शन किया। ब्रह्मा जी भी उन ब्रह्मर्षि को देखकर बड़े प्रसन्न हुए और बोले, महामुने, तुम्हारा शुभ स्वागत है। तो इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के अरण्य कांड में ये पांचवा सर्ग यहाँ पर पूरा होता है। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि अरण्यकाण्डे पञ्चमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।